हाई गाईज वेलकम अके निन मौसिना क्लासेज तो बिसिकली हम डिसक्रस करने वाले हैं मैनेजमेंट एंटी ट्वेंटी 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 का कट ओफ क्या हो सकता है जो जून को पेपर आपके लिए हुआ था सितंबर और से लेके नौंबर तक उसके बारे में ठीक है जितना गया था इसी के असपास रह सकता है लेकिन यहां पर गाईज एक चीज है एक चीज क्या है गाईज बैसिकली कि पेपर थोड़ा सा ज्यादा थोड़ा सा बहुत थोड़ा सा एजी था कंपेर टू दिसंबर वाला तो हम मान सकते हैं यह कट ओफ थोड़ा बढ़ सकता है तो मेनेजमेंट का जो अन्रीजर्व जनर्र में क्टाफ है वह चा सकता है आपका 184 से लेके 184 से लेके ठीक है 184 से लेके 190 तक ठीक है यानि जो कट और प्षली बार गया था आपका 182 उसमें जो है 184 से लेके 188 मान लीजे 190 कि आपका स्कोर है तो आप सेव हो यह मान लो कट आफ में ठीक है अन्रिजर में EWS कट आफ गया था पिछली बार आपका 172 ओके तो यह हो सकता है आपका 174 से 178 EWS का OBC का भी गया था 172 और यह भी कट आफ OBC और EWS कट आफ मैंने देखा है कि नॉर्मली सेमी चलता है मेनेजमेंट पेपर के अंदर तो वह ही हो सकता है ठीक है अभी मैं इसके बाद अब नेट के आजाते हैं तो नेट में आपका गया था मैंनेजमेंट 54 परसेंट यह माल सकते हैं आपकी कि 54 के असपस रहेगा यानि 172 के असपस रहेगा और बहुत होगा एक दोन माक्स बढ़ जाएगा इसमें और कुछ नहीं होना ठीक अन्रिजर्व के मैं बात कर रहा हूं इसमें कुछ खास चेंज नहीं होना तो यह तो बात होगी नॉर्मन सी कि ऐसा ऐसा कटाओ बन सकता है क्योंकि पेपर का लेवल थोड़ा साइजी था कुछ लोग एपर बात करते हैं तो जो पेपर 2 के लाश्ट के 10 questions आया थे वह इस बार काफी ईजी थी और ऑफ पिछले बार के तो ले देके ओवर और ऑल जो थोड़ा सा लेवल में मुझे जो पस्तनली लगा कि इस बार के पेपर का लेवल थोड़ा सा हलका था कंपेर टू जो डिसंबर पेपर आपने दिया था उससे लेगिन यहां पर बात आती है यह चीज जो होती है नलिफाई कर देती है अटेंडनेस वाला इशो आपका ठीक है इस बार ओवरॉल इंडिया में जो रिपोर्ट्स हैं मैनेजमेंट पिपर यह बात करें जो 13 सितंबर हुआ था जब कोवीट का काफी जाधा उस समय बोल बाला था और काफी केसे आ रहे थे 30 सितंबर था ठीक है जब आपका एक्साम हुआ था मेनेजमेंट का तो 55-60% अटेंडनेंस ही थी ठीक है एक्साम सेंटर्स पे बाद में अटेंडनेस इंप्रूफ हुई है बाकी जो आके के एक्साम सेंटर्स में लेकि मैं 30 सितंबर की बात कर रहा हूँ तो यह यह फेक्टर सीन में आ जाता है अटेंडनेंस वाला और जो रिपोर्ट है वो सही निकलती है तो आप मानके चलिए कि मैनेजमेंट कटाओ बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा और हो सकता है थोड़ा सा गिर जाए तो सर्प्राइस मत हुएगा क्योंकि नॉर्मली क्या ह होता है कि हम लोग कुछ फैक्टर को इग्नोर कर देते हैं और अटेंडने से एक बहुत इंपॉर्टन फैक्टर इसको में इग्नोर नहीं कर सकते हैं लेगिन अभी के लिए आप या जनरल के टेग्री को हो तो 190 मांक्स आ रहा है यह फिल यह आप EWSO आपके 178 से 180 के बीच म हैं future को हम लोग forecast करते हैं यहां पर error के chances भी हो सकते हैं हो सकता है cutoff 192 चला जाए हो सकता है 182 चला जाए EWS का यह चीज़ें हो सकती है हो सकता है इससे कम भी चला जाए बट जो मेरी projection थी वह fully based थी दोनों साल के paper को मैंने compare किया उनके questionnaire level क्या था उसके बैसे मैं आपको cutoff दे एक्यों एक्यों एक्यों